तॉपिक दिसकुशन इस वाटर इस तेकन असे स्टाडर्ड तुचेक डिफरेंट मटेरिल आस सॉलीबल और नॉट कहने का मतलब वाटर का एक स्टाडर्ड मान लिया गया है ठीक है ना स्टाडर्ड लिक्विड बना लिया गया इसके इसके थूप जितने भी आपके स्टाडर्ड होते हैं उसमें चेक की जाते हैं कि वेदर इस सॉलीबल स्टाडर्ड और नॉट ठीक है सबसे पहले हम लोग देखते हैं ओके स्टाडर्ड डिफरेंट इस सेट तो बिए सॉलीबल कहने का मतलब यह हुआ कि अगर वाटर में कोई इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है अगर नहीं है तो क्या होगा इन सॉलीबल कहलेंगे सॉल्ट देख दिख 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 मतलब कि salt के जो particles होते हैं और sugar के जो particles होते हैं वो आपको दिखते हैं नहीं होते हैं इसके बारे में लोग जानते हैं मतर are the examples which we have to perform the activities with this with this particular substance okay take a big care fill it with 200 mmv water and add approach अधापिंच पिंच फॉसार्ट टुइट तो मैंने बॉटर में 200 वाटर में कुछ सॉल्ट को डिसल्फ किया से मतलब मैंने क्या किया कि जितने सारे मचाना उपर में लिए अग्याप किया तो क्या हुए जितने observation आपको उपर मिलेंगे पार्टिकुलर क्या करेंगे आपका देरी देरी अब चेक करेंगे तो क्या मिलेगा आपको पुली कुछ ना कुछ उसके इंसालीबल होने की करेक्टर की पता चलेगी ठीक न और शकर बना लेती है वाकर के उपर में शुगर डिसॉल्व हो जाएंगे शुगर डिसॉल्ब हो और cooking oil भी dissolve नहीं होते हैं वो एक layer बना लेती है उपर में ठीक है तो आपको ये fill up करना पड़ा-पड़ कर लेंगे हैं याप तो यहां पे सबसे पहले बोला किया density नहीं पेंगे फिश्चक्पवडर वेन इस नहीं किया थे जिए जीए नहीं जीश्चक्वडर सीच्पवड चलाउल यथा खोड़ा बना नधर आंटेंस को यहां जान नहीं नाऑंचना तो यहां पर शौक्वड़र थे यहां थेख का न शीआप टेक सकते हैं यहां जक्के सब्सक्राइब करें देटेटि तेंसे टेंसे सब्सक्राइब मताता है इसका डिग्री बताती कि वह कितनी डेंसे टीक है ना तो मटेरियल सचे से एज वागी मालो कोई भी मैंने ए वापस में डिजॉल्व करें लिक्विड को डिजॉल्व कर रहा हूं ठीक है उसमें देखेंगे जो सबसे ज्यादा डेंस होगी वह से नीचे सेटल होगी और जो हलाइट होगी वह उपर चले जाती है तो यही बताती है मतलब आपकी लिक्विड की एक मिजर्मिंट बताते है कि वह कितने जाने का मतलब यह हुआ कि वाटर की डेंसिटी यह होती है वो काफी ज़्यादा डेंस है वाटर से इस वज़े से क्या और रही थी कि रावाटर के बीकर में वो नीचे में सटल डाउन हो जा रही थी kerosene oil and cooking oil were floating on the water because their density are lesser than water water के कम होने के वजह से density कम होने के वजह से वो क्या हो रही थी उपर में क्लेर के formation करे थे water that's all for today's class thank you have a marvelous day